Hello everyone so last video में हमने देखा प्रेसिडेंस एंड एसोसिएटिविटी रूल के बारे में और हमने देखा कि बेसिकली हम क्या कर सकते हैं Python को एज अ कैलकुलेटर भी यूज़ कर सकते हैं। नाउ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं variables के बारे में और कैसे हम variables assign करते हैं क्या क्या रूल्स होते हैं। सो, अभी तक हम क्या कर रहे थे कि अभी तक हम प्रिंट कर रहे थे let's say print hello world right अभी तक ये काम कर रहे थे और ये बेसिकली हमारा क्या करता था कि टर्मिनल पे प्रिंट कर देता था कोई चीज़ ओके तो ये जो चीज़ें हैं ये बेसिकली हम किस लिए यूज़ कर सकते हैं? ये बेसिकली हम यूज़ कर सकते हैं अपने डिबगिंग के लिए लेट से कि मैं क्या करूँगा अपने कुछ variables को कंट्रोल पे प्रिंट करा के टर्मिनल पे प्रिंट करा के चेक कर लूँगा कि वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जैसे कि मैं अगर कहूँ Python और ये हमारा ज़ीरो एट्थ लेक्चर है तो ये कहूँगा तो ये देखो हेलो वर्ल्ड आ गया तो ऐसे ही क्या करना है हम प्रोग्राम को रन करके बीच में चेक कर सकते हैं। बट हमें सिर्फ़ चेक नहीं करना होता, हमें और भी सारे काम होते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं बेसिकली यूज़ करते हैं variables का। लेट से अगर मेरे को कोई प्रोग्राम लिखना है जिसमें आ, उन लोगों का ही बेसिकली एक गेम लिख रहा हूँ जिसमें बेसिकली वही बच्चे खेल सकते हैं जो चौदह साल से बड़े हो, ठीक है? तो मेरे को क्या करना होगा, मेरे को एज पूछना होगा एंड then उसके बाद उस पर कंडीशन लगा के चेक करना होगा, राइट? तो हम क्या करते हैं उसके लिए वेरिएबल का यूज़ करते हैं। तो जैसे हमें assign करना वेरिएबल इसमें बहुत सिंपल है। हम क्या करते हैं एक वेरिएबल का नाम लेते हैं जो बेसिकली क्या करता है, वेरिएबल क्या होता है जिसकी वैल्यू चेंज हो सकती है, करेक्ट? और उसमें अपना स्ट्रिंग जो भी है या जो भी वैल्यू है उसको हम लिखते हैं, राइट? ऐसे करके जैसे message equals to double quotes के अंदर क्या कर रखा है मैंने, हेलो वर्ल्ड लिख रखा है। नाउ अब इस मैसेज को मैं प्रिंट कराने के लिए क्या कहूँगा, मैं प्रिंट कहूँगा वेरिएबल का नेम, तो प्रिंट मैसेज करूँगा और जैसे ही मैं इसको रन करूँगा ये मेरा क्या होगा, मेरे को सेम आउटपुट देगा, दैट इज हेलो वर्ल्ड, ठीक है? इतनी बात क्लियर है। नाउ अब ये तो मैंने क्या करा इसमें basically hello world string print करा, राइट? आप इसमें कुछ भी प्रिंट कर सकते हो, ठीक है? जैसे कि ये नंबर भी स्टोर कर सकता है। अब जैसे मैसेज जो है उसमें मैंने हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर दिया। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसी वेरिएबल की वैल्यू को चेंज करूंगा। लेट्स से ये हेलो वर्ल्ड था पहले, अब क्या कर रहा हूं मैं हेलो Python कह रहा हूं, ठीक है? एंड अगेन मैं ट्राई करूंगा इसको प्रिंट करने का, तो देखो मेरे पास क्या रिजल्ट आएगा। तो जब मैंने ऐसे करा तो यहाँ पे अब मेरा जो रिजल्ट आ रहा है क्या है, हेलो Python आ रहा है। सबसे पहले मैं क्या करा था, मैसेज को प्रिंट करा था, जबकि मैं, मेरे मैसेज में क्या था, हेलो वर्ल्ड था, राइट? एंड दूसरे में क्या है, हेलो Python. तो हेलो Python मेरे को प्रिंट हो रहा है जबकि वेरिएबल का नेम सेम है, ठीक है? तो बेसिकली Python क्या करता है, लाइन बाय लाइन चीजों को एग्जीक्यूट करता है, ठीक है? तो पहले ये लाइन एग्जीक्यूट हुआ, उसके बाद मैसेज आया, ठीक है? अब इसकी वैल्यू को क्या कर दिया गया, चेंज कर दिया गया, तो नाउ अब जो प्रिंट होगी वो क्या होगी, इसकी नई वाली वैल्यू प्रिंट होगी, ओके?
नाउ इसके अलावा हमारे पास क्या है, हम इसमें नंबर को भी असाइन कर सकते हैं। तो जैसे लेट से नंबर इक्वल्स टू 42 मैंने कहा है, अब मैं अगर मैं प्रिंट करूंगा, मेरे को कोई स्पेसिफाई करने की जरूरत नहीं है। Python क्या होता है, काफ़ी स्मार्ट होता है अपने आप में ही, ठीक है। तो जब मैंने 42 नंबर को स्टोर किया एक नंबर नाम के वेरिएबल में, और मैं जब उसको प्रिंट करूंगा तो मेरे को 42 एज अ रिजल्ट मिलेगा। नाउ इसके वैल्यू को भी मैं क्या कर सकता हूँ, चेंज कर सकता हूँ अगेन, ठीक है। तो नाउ अब मैं नंबर में क्या रख दूंगा, 7 रख दूंगा और इसको प्रिंट करूंगा। अगेन मैं चाहूंगा कि इस, इसी नंबर को प्रिंट करूँ, तो मेरे को अब क्या मिल रहा है, 7 मिल रहा था, कि जो कि पहले की वैल्यू क्या थी, 42 थी, ठीक है। नाउ जो variables होता है, variables के लिए कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है। रूल होते हैं नेम्स रखने के लिए। तो सबसे पहला रूल क्या है कि जो वेरिएबल का नेम होता है, यानी कि ये जो नेम है ये बेसिकली या तो कोई लेटर से स्टार्ट हो सकता है या फिर अंडरस्कोर से स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ underscore number equals to seven, ठीक है, एंड मैं कहूँ प्रिंट अंडरस्कोर नंबर, ठीक है, तो ये मेरे को मिल जाएगा, क्योंकि क्या है, मैं इसको किसी लेटर से स्टार्ट कर सकता हूँ या फिर मैं इसको आ, किसी अंडरस्कोर से कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे हेलो भी लिखता, ठीक है, तब भी ये क्या करता, मेरे को प्रिंट करके दे देता है, ठीक है। दूसरा जो रूल क्या है कि ये can not start with number, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं कहूँ वन ये कि one number equals to hello, तो ये देखो यहाँ पे एरर शो कर रहा है ऑलरेडी, ठीक है। तो जैसे ही मैं इसको प्रिंट करूंगा लेट्स से वन नंबर को, ठीक है, तो ये मेरे को क्या करेगा, ये एक एरर देगा कि इनवैलिड डेसिमल लिटरल, मतलब कि क्या है, मैं नंबर से इसको स्टार्ट नहीं कर सकता हूँ किसी भी वेरिएबल नेम को, ये मेरा एक रूल है, ठीक है। Then a variable name contain any alphanumeric character, let's say uh, A Z zero nine से एंड अंडरस्कोर, ये सारी चीज़ें uh, हमारा एक वेरिएबल नेम कंटेन कर सकता है। तो अगर मैं कहूँ कि लेट्स से कि var underscore name equals to variable name, ठीक है, और अब मैं इसको प्रिंट करूँ तो ये मेरा आराम से रन हो जाएगा, ठीक है। ये देखो वेरिएबल नेम आ गया, ठीक है। तो बेसिकली मैंने यहाँ पे क्या करा, बीच में अंडरस्कोर का यूज करा, तो एक वेरिएबल जो है वो क्या कर सकता है, अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स को कंटेन कर सकता है। ऑल्सो जो हमारा ये होता है variables होते हैं वो नेम सेंसिटिव, केस सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ कि small name and capital name, ठीक है, तो अगर मैं प्रिंट करूँ लेट्स से कि नेम, स्मॉल नेम और कैपिटल नेम दोनों साथ में प्रिंट कर सकता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने बताया था मैं क्या कर सकता हूँ, मैं मल्टीपल variables को भी प्रिंट स्टेटमेंट में ऐसे करके प्रिंट कर सकता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही मैं इसको रन करूंगा अगेन, ये देखो मेरे को क्या मिला, एलिस एंड बॉब, ठीक है। तो नेम जो स्मॉल एन से स्टार्ट हो रहा है उसमें एलिस है एंड कैपिटल एन से जो स्टार्ट हो रहा है उसमें क्या है, बॉब है। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि बेसिकली Python क्या है, केस सेंसिटिव होता है, यानी कि ये अलग वेरिएबल है और ये क्या है, अलग वेरिएबल है, ठीक है। ऑल्सो हम Python में जो ऑलरेडी प्री डिफाइंड कुछ रिजर्व वर्ड्स होते हैं, जैसे कि लेट्स से फंक्शन डिफाइन करने के लिए डी एफ होता है, तो इन सब वेरिएबल, इन सब वर्ड्स को, कीवर्ड्स को हम as a variable name use नहीं कर सकते। तो अगर मैं कहूँ कि D F equals to hello और अगर मैं कहूँ कि प्रिंट करूँ, ठीक है, डी एफ बेसिकली हमारा फंक्शन को प्रिंट करने के लिए होता है, ठीक है। तो अगर मैं इसको यूज़ करूँ तो देखो क्या आएगा, एरर इनवैलिड सिंटैक्स, मतलब हम इसको यूज़ नहीं कर सके, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया, समझ में आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।